यह चित्र एक हाथ कटोरे जैसा दिखाई देगा। अब मैंने इस कटोरे को घुमाया तो वह कप ही है ऐसे महसूस होगा। प्रथमतः आपने कप का बाह्य स्वरूप देखा तो वह कटोरे के समान दिखाई दिया। अभी मैंने कटोरे को घुमाया तो हमें बाजू का दृश्य दिखाई देता है। अब हम ऊपर से देखेंगे, कप दिखाई देगा। कप को तीन प्रकार से देख पाएँगे, एक सामने से, एक बाजू से और एक ऊपर से। सच में कप यह निश्चित रूप से त्रिमितीय वस्तु है। हम लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई देख सकते हैं और नाप भी सकते हैं। ऐसे वस्तुओं को त्रिमितीय वस्तु कहते हैं। त्रिमितीय वस्तुओं के मापन में हम उस वस्तु की लंबाई, चौड़ाई तथा गहराई के बारे में अध्ययन करते हैं। अगर आप रास्ते पर चल रहे हो, आपके पीछे जो व्यक्ति होगी वो आपकी पीठ देख पाएगा। वह अनुभव से आपकी ऊंचाई, आप कृश हो या सशक्त या सामान्य जान सकेगा। लेकिन चौड़ाई तो सामने से, दूसरे आकार तथा पूरी आकृति बाजू से देखने से जान जाएगा। वह आपको झट से पहचान भी सकेगा। आप रास्ते से झट से जाएँगे तो एकाध व्यक्ति आपको खिड़की से पहचान सकेगी। उसने सिर्फ़ आपको बाजू से देखना चाहिए। सत्रहवें मंजिल पर रहने वाला मित्र आपका सिर्फ़ सर देख पाएगा। यह दिलचस्प है ना? अभी हम सीधे सादे उदाहरण देखेंगे। बैग यह भी त्रिमितीय वस्तु है, सामने से, बाजू से और ऊपर से। ग्लास, बोतल, टीवी, यह वस्तुएँ भी त्रिमितीय वस्तुएँ हैं। विचार कीजिए कोन के बारे में। सामने से दिखाया, बाजू से दिखाया तो ऐसा दिखेगा, ऊपर से दिखाएँगे तो ऐसा दिखेगा। सामने से दिखाया, बाजू से दिखाया, तब कोण समान ही रहते हैं। यह वस्तुएँ सममित होती हैं। गेंद भी कोण से ज़्यादा सममित रहता है। सामने से, बाजू से और ऊपर से देखा तो गेंद गोलाकार दिखाई देती है।
कार्डशीट से बनाया पिरामिड दिखाइए। यह त्रिमितीय वस्तु है। हम लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई नापकर यह देख सकते हैं। यह कार्डशीट से बनाया है। कार्डशीट यह द्विमितीय होता है और उसकी मोटाई नगण्य होती है। हमने अगर कुछ कोर काटे तो कार्डशीट का आकार कैसे बना है, यह हम समझ जाएँगे। यह आकार हमें मिलेगा। यह आश्चर्यकारक है कि हम त्रिमितीय पिरामिड यह द्विमितीय कार्डशीट मुड़ाकर या चिपकाकर उनके कोर बना सकेंगे। पिरामिड का जाल है, एक घन का जाल है। इसे इस प्रकार किनारों पर मोड़ने पर हमें एक घन प्राप्त होता है। हमने क्या सीखा? त्रिमितीय वस्तुओं की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई जानकर नाप सकते हैं। जिन वस्तुओं की सिर्फ़ लंबाई, चौड़ाई होती है, उन्हें द्विमितीय कहते हैं। त्रिमितीय वस्तुएँ द्विमितीय कार्डशीट मोड़कर बना सकते हैं। स्वाध्याय। कार्डशीट पर जाल निकालकर पिरामिड बनाने का प्रयत्न कीजिए। कोन के लिए कौन सा जाल बराबर है? सिलेंडर के लिए। तीन वस्तुओं के चित्र दिए हैं। वस्तु पहचानने का प्रयत्न कीजिए।